Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम बजट 2023-24 को कंप्लीट कवर करेंगे और इसमें जितने भी क्वेश्चन बजट सेक्शन से आ सकते हैं वो सभी यहाँ पर कवर होंगे, चाहे वो स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आए या फिर किसी डेटा से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए, किसी योजना से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए, सब यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले बजट की बात करें तो पहले कुछ पहले की बात देख लेते हैं। भारत का जो पहला बजट है वो कब पेश किया गया था, ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछ लिया जाता है या फिर छोटे एग्जाम में ये डायरेक्ट फैक्ट पूछ लिया जाता है। तो 7 अप्रैल 1860 में पहला जो है बजट भारत का पेश किया गया था ब्रिटिश शासन के टाइम पे। और प्रस्तुतकर्ता कौन थे? जेम्स विल्सन। प्रस्तुतकर्ता कौन थे? जेम्स विल्सन, जो कि एक आयरिश व्यक्ति थे, आयरिश मूल के आयरलैंड के ये व्यक्ति थे। स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश किया गया था? तो 26 नवंबर 1947 को पेश किया गया था। और इसको किसने पेश किया था? तो आर के षणमुखम चेट्टी ने इसको पेश किया था। स्वतंत्र भारत का आर के षणमुखम चेट्टी ने पेश किया था 26 नवंबर 1947 को। नेक्स्ट बात करेंगे अधिकतम बार बजट किसने पेश किया है? तो 10 बार अधिकतम मोरारजी देसाई ने पेश किया है बजट। इसके अलावा 9 बार किया है पी चिदम्बरम ने। ये अरेंज करने को आ सकता है कि किसने सबसे ज़्यादा बार बजट पेश किया या निम्न में से किसने सबसे कम बार बजट पेश किए थे। तो स्टार्टिंग वाले याद रख लीजिए, मोरारजी देसाई 10 बार, पी चिदम्बरम ने 9 बार बजट पेश किया है, प्रणब मुखर्जी और यशवंत सिन्हा दोनों लोगों ने 8-8 बार बजट को पेश किया है, मनमोहन सिंह ने 6 बार बजट पेश किया है। अब देखेंगे डायरेक्टली यहाँ पर 2023-24 की बात करें तो ये 1 फरवरी 2023 को ये बजट पेश किया गया। टोटल कितने रुपए का ये बजट था? तो 45.03 लाख करोड़ रुपए का ये बजट था, 45 लाख करोड़ का ये बजट था। और इसको अमृत काल का बजट कहा जा रहा है। अमृत काल का ये पहला बजट कहा जा रहा है क्योंकि जब हमारी आज़ादी को 75 साल पूरे हो गए हैं तो 75 से लेकर 100 के बीच का जो समय है, अगली सेंचुरी का जो समय है, इसके बीच के समय को अमृत काल कहा गया है और ये अमृत काल का पहला बजट है। ये बजट किसने पेश किया है? तो हमारी जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण, इनके द्वारा पेश किया गया है। इनका ये पांचवा बजट है जो कि 1 फरवरी को पेश किया गया। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर इस बजट की जो प्राथमिकताएं हैं, इन प्राथमिकताओं को सप्तऋषि के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे सप्तऋषि कोई कोई ऐसे विशेष नाम दे दिए गए रहते हैं, तो ये 7 हैं इसलिए सप्तऋषि ने कहा गया है। तो ये 7 प्राथमिकताएं कौन कौन सी हैं सभी यहाँ पे अलग अलग डिस्कस करेंगे, सबके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आती हैं, कौन सी योजना किसके अंतर्गत है वो भी देखेंगे। तो पहले तो बात करें यहाँ पर समावेशी विकास की बात की गई है, सबको समावेशित करना है यहाँ पर, जो एकदम निचला तबका है उसको भी लेके आना है। इसके अलावा अंतिम छोर तक, अंतिम छोर व व्यक्ति तक पहुंच, जो सबसे लास्ट में है, जैसे लद्दाख वाले एरिया में या पूर्वोत्तर भारत के एरिया में, हर व्यक्ति तक या फिर आदिवासी समूह जितने भी होते हैं सब तक यहाँ पर पहुंच सुनिश्चित होनी चाहिए, सबका विकास होना चाहिए। इसके अलावा अवसंरचना एवं निवेश, अवसंरचना मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होना चाहिए, ऐसी चीज़ों में निवेश किया जाए जहाँ से आय बाद में भी पैदा हो सके, जैसे अच्छी रोड हो, अच्छी बिल्डिंग्स हो, जैसे किस तरह की बिल्डिंग जहाँ से हमारी जो आय है वो जनरेट हो, अच्छा संचार हो, अच्छी और व्यवस्थाएं हों जिससे हमारा ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ से बेनिफिट हमें प्राप्त हो सके, इसी को अवसंरचना का विकास कहा जाता है।
सक्षमता को सामने लाना, सक्षम जो चीज़ें हैं उनको सामने लाना, हरित विकास करना मतलब ग्रीन डेवलपमेंट करना। ग्रीन डेवलपमेंट में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे इन्वायरमेंट अच्छा हो सके, ग्रीनरी बढ़ सके। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट चलते हैं जो शुरुआत मतलब जीरो से शुरू होते हैं, उनको ग्रीन प्रोजेक्ट कहा जाता है। तो इस तरह से ग्रीन विकास हो, हरित विकास हो, युवा शक्ति का विकास हो, युवा को रोजगार मिले, युवाओं को अच्छी शिक्षाएँ मिले, तो युवा शक्ति इसमें बात की गई है, वित्तीय क्षेत्रों की इसमें बात की गई है। तो टोटल ये सात यहाँ पे सप्तऋषि हो गए। आगे बात करेंगे वित्तीय वर्ष में, इस वित्तीय वर्ष में ग्रोथ का अनुमान कितना लगाया गया है, तो सेवन परसेंट ये याद रखना है, सेवन परसेंट हमारी ग्रोथ का, जीडीपी ग्रोथ का अनुमान इस बार लगाया गया है। और ये पूरा जितनी मैं बातें कर रही हूँ ये सब बजट के दौरान, पूरा बजट अगर आप डाउनलोड कर लेंगे तो उसका निचोड़ है ये। अब इसमें कुछ पुरानी बातें भी की गई हैं, जैसे कोविड के दौरान 80 करोड़ से अधिक लोगों को 28 महीने तक मुफ्त खाद्यान्न बांटा गया था। इसके अलावा 2023 की बात करें तो पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत 2 लाख करोड़ का आवंटन किया जाएगा। 2 लाख करोड़ रुपए व्यय किए जाएंगे किस योजना के तहत? पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत। नेक्स्ट बात करेंगे 2014 की, यहाँ पर कुछ उपलब्धियां गिनाई गई थी भाषण में जो कि एग्जाम में पूछी जा सकती है। प्रति व्यक्ति आय दुगुनी की गई है 2014 से। वर्तमान में प्रति व्यक्ति आय कितनी है तो 1.97 लाख, 1.97 लाख प्रति व्यक्ति आई है इस समय। इसके अलावा भारतीय अर्थव्यवस्था 10वें नंबर से 5वें नंबर पे आ गई है 2014 से अभी तक की बात की जा रही है तो चौ-, 10वें नंबर से 5वें नंबर पर हमारी अर्थव्यवस्था आ गई है। डिजिटल भुगतान को बढ़ावा दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे डिजिटल भुगतान की बात करें तो 126 लाख करोड़ का यहाँ पर डिजिटल भुगतान किया गया है। ये रुपए हैं 126 लाख करोड़ रुपए का, और जिसमें से ट्रांजैक्शन कितने हैं तो 7400 करोड़ डिजिटल भुगतान यहाँ पर किए गए हैं। तो डिजिटल भुगतान को बढ़ावा मिला है 2014 से अभी तक। 11.7 करोड़ परिवारों में शौचालय का निर्माण किया गया है। 9.7 करोड़ एलपीजी कनेक्शन दिए गए हैं उल-, उज्ज्वला योजना के तहत। कितने कनेक्शन? 9.6 करोड़ एलपीजी कनेक्शन उज्ज्वला के तहत दिए गए हैं। और पूछा जा सकता है ये कब तक की बात है, तो इस वाले बजट तक की बात है। नेक्स्ट बात करेंगे 102 करोड़ लोगों को कोविड का टीका लगाया गया है। ये एक राउंड की बात की जा रही है, 102 करोड़ लोगों को यहाँ पर टी-, अ, कोविड टीका लगा है। और स-, 47.8 करोड़ पीएम, अ, जो जनधन बैंक है उसको खोला गया है। यहाँ पे नंबर याद रखिएगा 47.8 करोड़, बहुत बड़ा ये नंबर है। पीएम जनधन खा-, बैंक यहाँ पे खोले गए हैं वित्तीय समावेशन के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर कितने लोगों का बीमा को बढ़ावा दिया गया है, तो 44.6 करोड़ व्यक्तियों का बीमा कराया गया है पीएम सुरक्षा बीमा योजना और पीएम जीवन ज्योति योजना के तहत। पीएम किसान सम्मान निधि के द्वारा 11.4 करोड़ से अधिक किसानों को 2.2 लाख करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। कितने रुपए का? 2.2 लाख करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। कितने किसानों को? 11.4 करोड़ किसानों को।
नेक्स्ट बात करेंगे, अब यहाँ पे जो हमने सप्तऋषि देखा था, जितने भी पॉइंट थे उसको यहाँ पे कवर करना है। तो समावेशी विकास के तहत यहाँ पे क्या-क्या देखेंगे, जितनी भी चीज़ें लिखी हर एक लाइन इसमें इंपॉर्टेंट है। तो कृषि की बात करें तो डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना का निर्माण, कृषि के तहत जो डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना का निर्माण किया जाएगा। एग्रीकल्चर एसिलरेटेड फंड यानी कृषि गतिवर्धक कोष की स्थापना की जाएगी, जिसमें कृषि से संबंधित जितने भी स्टार्टअप होंगे उनको बढ़ावा देने की यहाँ पर बात की जाएगी, उनको ऋण प्रदान करने की, उनको अच्छी से अच्छी वित्तीय सहायता आसानी से उपलब्ध हो सके, इसलिए इसका यहाँ पे फंड का निर्माण किया जाएगा, कृषि गतिवर्ध-, गतिवर्धक कोष का निर्माण। नेक्स्ट बात करेंगे, बागवानी स्वच्छ पौध कार्यक्रम शुरू करने के लिए 2200 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। बागवानी स्वच्छ पौध यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये रुपीस जो हैं 2200 करोड़ रुपए इंपॉर्टेंट है। कृषि ऋण के लिए बीस हजार, बीस लाख करोड़ की व्यवस्था की गई है कृषि ऋण के लिए, जिसमें पशुपालन भी आएगा, डेयरी भी आएगा, मत्स्यिकी भी आएगा और कृषि भी आएगा। तो 20 लाख करोड़ कृषि ऋण के लिए रखे गए हैं। मत्स्य पालन में निवेश के लिए 6000 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है, मत्स्य पालन के लिए 6000 करोड़। आगे बात करेंगे, अभी लास्ट में जो प्रमुख योजनाएं उसको एक साथ भी मैंने लिखा हुआ है, मंत्रालय वाइज जितना आवंटन किया गया है वो भी लिखा हुआ है। यहाँ पे भारत में मिलेट जो है, मिलेट को क्या कहा गया है, श्री अन्न कहा गया है। इसके लिए एक वैश्विक केंद्र बनाया जाएगा जो कि कहाँ पे डेवलप किया जाएगा, हैदराबाद में। श्री अन्न के लिए वैश्विक केंद्र का यहाँ पे पुनरुत्थान किया जाएगा। इसके अलावा व्यापक भंडारण व्यवस्था की जाएगी, जो स्टोरेज है बहुत अच्छा स्टोरेज सिस्टम रहे हमारे यहाँ, इसकी व्यवस्था की जाएगी जैसे हमारे अनाज वगैरह जल्दी खराब ना हो। नेक्स्ट बात करेंगे, ये तो कृषि की बात हो गई। मेडिकल में, मेडिकल की बात करें तो मेडिकल में जीडीपी का कितना आवंटन किया गया तो 2.1%। ये पूछा जा सकता है क्योंकि भाषण में मेंशन था कि मेडिकल क्षेत्र को कितना आवंटन किया गया है जीडीपी का, तो जीडीपी का 2.1%। अब यहाँ पे नर्सिंग कॉलेज खोलने की यहाँ पे बात की गई है, एक सौ सत्तावन नर्सिंग कॉलेज खुलेंगे। 2014 से अभी तक जो एक सौ सत्तावन मेडिकल कॉलेज हो गए थे, सबसे संबद्ध रूप से सबसे जुड़े हुए नर्सिंग कॉलेज भी होंगे, जिससे नर्सिंग को भी बढ़ावा मिले, तो एक सौ सत्तावन नर्सिंग कॉलेज बनेंगे। इसके अलावा सिकल सेल एनीमिया मुक्त भारत किया जाएगा। कब तक ये हमारा लक्ष्य कितना रखा गया है, तो दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को सिकल सेल एनीमिया से मुक्त करना है। इसके अलावा फार्मा, नवाचार और अनुसंधान को बढ़ावा दिया जाएगा। तो ये सभी मेडिकल के क्षेत्र की बात हो गई। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो है एक सौ सत्तावन नर्सिंग कॉलेज, जीडीपी का कितना है मेडिकल में तो 2.1%, और सिकल सेल एनीमिया से कब तक मुक्त करना है तो दो हज़ार सैंतालीस तक। आगे शिक्षा की बात करें तो शिक्षा में कितना आवंटन किया गया है, जीडीपी का two, two point nine percent, GDP का टू पॉइंट नाइन परसेंट। शिक्षा में शिक्षकों को प्रशिक्षण दिया जाएगा, अच्छे से अच्छे से अच्छे स्कूल में अच्छे से अच्छा जो प्रशिक्षण संस्थान है उनका डेवलपमेंट किया जाएगा। प्रशिक्षण को अच्छा बेहतर बनाने के लिए प्रशिक्षण संस्थानों को डेवलप किया जाएगा। बच्चों और किशोरों के लिए डिजिटल पुस्तकालय की व्यवस्था की जाएगी, पुस्तकालय को बढ़ावा दिया गया है। इसके अलावा पंचायत और वार्ड स्तरों पर पुस्तकालय खोलने, खोलने को प्रोत्साहन दिया जाएगा। अब यहाँ पे पुस्तकालय की बात चल रही तो जो अपनी लाइब्रेरी खुली हुई है लखनऊ में, आप लोग बताइएगा कितने लोग लखनऊ में, तो एक दिन ओपन टेस्ट कराएंगे, फ्री में टेस्ट आपका, जितने लोगों का मन करे आके टेस्ट दीजिए। यूपी पीसीएस का टेस्ट ये होगा, हिंदी माध्यम में होगा, अगर इंग्लिश मीडियम के भी लोग होंगे तो बताइएगा ज़रूर। और यहाँ पे बताइएगा कौन कौन इसमें से लखनऊ में, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो पुस्तकालय खोलने को प्रोत्साहन दिया गया है यहाँ पर हर पंचायत में, हर वार्ड में। इसके अलावा सप्तऋषि सेकंड की अभी तक जो बात की जा रही थी वो समावेशी विकास की बात की जा रही थी, पहला वाला जो सप्तऋषि वाला प्राथमिक जो प्राथमिक उद्देश्य था पहला वाला, उसकी बात की जा रही थी। अब सप्तऋषि टू की बात करें तो अंतिम छोर तक पहुंच, इसमें अंतिम छोर तक पहुंच में क्या क्या आएगा, जनजातीय कार्य मंत्रालय और पूर्वोत्तर क्षेत्र विभाग, दोनों को मिलाकर यहाँ पे इस इस क्षेत्र में विकास की बात की जा रही है। मतलब जो पूर्वोत्तर वाला क्षेत्र है या फिर जो जनजातीय क्षेत्र है उनके विकास का यहाँ पे काम किया जाएगा, अंतिम छोर तक पहुँच इसी को कहा गया है। इसके अलावा आकांक्षी जिले और ब्लॉक कार्यक्रम की यहाँ पर शुरुआत की गई है। पहले से भी चल रहे थे, आकांक्षी जिला कार्यक्रम चल रहा था, तो जहाँ पे जो पिछड़े वाले जिले होते हैं उनके विकास की बात की गई है इसमें। इसके अलावा प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास योजना यानी एक मिशन के तहत जो भी संवेदनशील जनजाति समुदाय के लोग होंगे उनके लिए काम किया जाएगा। अब पूछा जा सकता है पीवीटीजी के लिए कितने करोड़ का यहाँ पे आवंटन किया गया है, तो पंद्रह हज़ार करोड़ का आवंटन किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे अगले तीन वर्षों में जो 740 एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय हैं उनके लिए अड़तीस हज़ार आठ सौ अध्यापकों की नियुक्ति की जाएगी। कितने अध्यापकों की? अड़तीस हज़ार आठ सौ अध्यापकों की नियुक्ति की जाएगी। कितने विद्यालय के लिए? 740 एकलव्य मॉडल विद्यालय के लिए। ये एकलव्य मॉडल वाले विद्यालय होते हैं जिसमें जो अनुसूचित जनजाति के बच्चे होते हैं वो आके आसानी से पढ़ सकते हैं, जो पिछड़े इलाकों में रहते हैं। आगे बात करेंगे सूखा प्रणव क्षेत्रों के लिए जल, मतलब जो सूक्ष्म जो सिंचाई होती है उसकी व्यवस्था की जाएगी कर्नाटक वाले एरिया में जहाँ पे सूखा रहता है और वहाँ पे जो सूक्ष्म स्तर पर सिंचाई होती है वो की जा सकती है। इसके लिए आवंटन कितना किया गया है? पाँच हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए। पीएम आवास योजना, इसके लिए आवंटन बहुत ज़्यादा किया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा मैचिंग वगैरह में। तो उन्यासी हज़ार करोड़ रुपए इसके लिए आवंटन किया गया है, जो कि पिछले बार के हिसाब से सिक्सटी सिक्स परसेंट यहाँ पर बढ़ाया गया है। कितना बढ़ा ये याद रखिएगा, सिक्सटी सिक्स परसेंट इसको बढ़ाया गया है पिछले साल के हिसाब से। पुरालेखों के डिजिटलीकरण के लिए एक शुरुआत की गई, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है भारत श्री। भारत श्री की शुरुआत किस लिए की गई है? तो जो पुराने लेख हैं उनके डिजिटलीकरण के लिए, जैसे उनको अच्छे से संजो के रखा जाए। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर सप्तऋषि थ्री की। सप्तऋषि थ्री में इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की गई है, अवसंरचना की और निवेश की। अवसंरचना में जितना निवेश करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर में जो निवेश होगा उसकी बात तीसरी प्राथमिकता में की गई है। इसमें क्या क्या चीज़ें महत्वपूर्ण जो हैं, पूंजीगत निवेश को 33.4 परसेंट से बढ़ाकर 10 लाख करोड़ रुपए तक करना है। इसमें 10 लाख करोड़ रुपए तक करना है। कितना बढ़ के ये 10 लाख करोड़ हुआ है? तो 33.4 परसेंट बढ़कर। नेक्स्ट बात करेंगे अवसंरचना निवेश को बढ़ावा देने के लिए सरकारों को 50 वर्ष ब्याज रहित ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। यहाँ पे सभी बातें जो की जा रही है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होता है तो उससे जो है हमारी राजस्व की प्राप्ति ज़्यादा होती है।
नेक्स्ट बात करेंगे रेलवे को कितना यहाँ पर मिला है। रेलवे भी एक तरह का अवसंरचना में निवेश है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर अगर रेलवे का अच्छा होगा तो हमारा ही बेनिफिट होगा उसमें। तो 2.4 लाख करोड़ रुपए रेलवे रेलवे को आवंटित किए गए हैं। नेक्स्ट बात करेंगे पत्तन, कोयला, इस्पात आदि के लिए जो 100 महत्वपूर्ण इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड परियोजनाएं चलेंगी इन सभी चीज़ों के डेवलपमेंट के लिए। और इसमें कितने रुपए यहाँ पे आवंटित किए गए हैं तो पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए, जिसमें से पंद्रह हज़ार करोड़ निजी क्षेत्र को दिए गए हैं। पंद्रह हज़ार करोड़ जो है निजी क्षेत्र आवंटित करेगा, बाकी टोटल का अगर बात की जाए तो पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की व्यवस्था यहाँ पर की गई है पत्तन, कोयला, इस्पात आदि के डेवलपमेंट के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे शहरी अवसंरचना का विकास किया जाएगा। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने की यहाँ पर बात की गई है, उसके विकास की बात की गई है। अब आता है चौथा सप्तऋषि, जिसमें सक्षमता को सामने लाने की यहाँ पर बात की जाएगी। जो भी इसमें सक्षमता को सामने लाना, बहुत चीज़ें इसमें आएंगी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, जैसे एआई से रिलेटेड इसमें चीज़ें आएंगी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से। भारत में एआई के तीन शैक्षिक संस्थाओं की यहाँ पर शुरुआत की जाएगी। तीन बड़े लेवल पर एआई के लिए यहाँ पर शिक्षा केंद्र स्थापित किया जाएगा। राष्ट्रीय डेटा शासन नीति आएगी, मतलब डेटा से संबंधित जितने भी अनुसंधान है उसकी व्यवस्था की जाएगी, सारा डेटा अच्छे से संकलित हो सके वो सब चीज़ें डेटा शासन वाली नीति आएगी। विवाद से विश्वास स्कीम आएगी, विवाद से विश्वास तक, मतलब कोई चीज़ अगर विवादित है एमएसएमई के सेक्टर में तो वो विश्वास तक जाए, इस तरह की यहाँ पे बातें की जाएंगी। ई कोर्ट की बात की जाएगी, जल्दी से जल्दी केसेस का निपटारा हो। डिजी लॉकर की यहाँ पर बात की जाएगी, हर चीज़ें डिजिटल हो, फाइव जी सेवाओं को बढ़ावा दिया जाएगा, प्रयोगशाला में जो उत्पन्न हीरे होते हैं उनको विशेष महत्व यहाँ पर दिया जाएगा। तो ये सभी आता है सक्षमता को सामने लाने की बातें, जिसमें सभी टेक्नोलॉजी से संबंधित बातें हैं। अब आता है पांच पांचवा सप्तऋषि जो कि हरित विकास से संबंधित है। इसमें कहा गया है कि 2070 तक हमें शून्य कार्बन उत्सर्जन तक पहुंचना है और इसके लिए जो रुपए आवंटित किए गए हैं वो पैंतीस हजार करोड़, पैंतीस हजार करोड़ रुपए 2070 तक के लिए जो शून्य कार्बन उत्सर्जन है इस बार इसके लिए इतना यहाँ पर किया गया आवंटित। हरित हाइड्रोजन मिशन के लिए उन्नीस हजार सात सौ करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। इसमें लद्दाख वाला जो रीजन है वहां पर तेरह गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा की यहाँ पर ग्रिड भी स्थापित की जाएगी। ग्रिड स्थापित की जाएगी लद्दाख में तेरह गीगावाट की, और इस ग्रिड को स्थापित करने के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं तो बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए इसके लिए आवंटित किए गए हैं। यहाँ पे हरित हाइड्रोजन मिशन वाला याद रखिएगा, लद्दाख वाला, ये दोनों पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। पाँच सौ ऐसे संयंत्र स्थापित किए जाएंगे जिनका नाम होगा अवशिष्ट से धन संयंत्र। यहाँ पर गोबर वगैरह का यूज किया जाएगा, तो कितने ऐसे संयंत्र बनेंगे, पाँच सौ संयंत्र की स्थापना की जाएगी। इसके अलावा बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली की व्यवस्था की जाएगी। आर्द्रभूमि संरक्षण की बात की जा रही है, आर्द्रभूमि संरक्षण को अमृत धरोहर के रूप में विकसित किया जाएगा। तटों के किनारे मैंग्रोव का विकास किया जाएगा। तो ये सभी जो आते हैं हरित हरित विकास के अंतर्गत आते हैं, ग्रीन डेवलपमेंट के अंतर्गत आते हैं। क्या क्या यहाँ पर मेन बातें हो गई, हरित हाइड्रोजन मिशन जिसके लिए उन्नीस सौ करोड़ रुपए। इसके अलावा लद्दाख में जो तेरह गीगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा ग्रिड स्थापित होगी उसके लिए बीस हज़ार सात सौ करोड़ रुपए का आवंटन किया जाएगा। पाँच सौ औसत से धन संयंत्र स्थापित किए जाएंगे। आगे बात करेंगे यहाँ पर छठवां जो सप्तऋषि है उसके लिए, तो अमृत पीढ़ी युवा शक्ति, यहाँ पर युवा शक्ति की बात की गई है और यहाँ पर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का 4.0 की शुरुआत की जाएगी। इसमें बहुत सारी चीज़ें आएंगी और सभी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। कोडिंग का डेवलपमेंट किया जाएगा युवाओं में, एआई के लिए जागरूकता फैलाई जाएगी, थ्री डी प्रिंटिंग की बात की जाएगी, रोबोटिक्स की बात की जाएगी, मतलब जितनी भी बातें हैं इसमें सभी टेक्नोलॉजी से संबंधित रहेंगी। इसके अलावा 50 गंतव्यों को डेवलप किया जाएगा। यहाँ पे नंबर पूछा जा सकता है कितने पर्यटन गंतव्यों का डेवलपमेंट किया जाएगा, तो 50 गंतव्यों का यहाँ पर डेवलपमेंट करने की बात की गई है। इसके अलावा यूनिटी मॉल की स्थापना की जाएगी, लगभग हर जगह पे यूनिटी मॉल स्थापित होगा और उसमें जो एक जिला एक उत्पाद वाले जो प्रोडक्ट हैं उनके लिए अलग से वहाँ पे जो स्टोर्स वगैरह बनते हैं उसके लिए अलग से स्टोर्स भी बनेंगे, इसकी बात की गई है। छठवें सप्तऋषि के अंतर्गत ये चीज़ें आती है युवाओं से संबंधित। आगे यहाँ पर सातवां सप्तऋषि वित्तीय क्षेत्र से संबंधित, इसमें एमएसएमई को ऋण गारंटी की सुविधा दी जाएगी और यहाँ पर 2 लाख करोड़ अतिरिक्त कॉर्पस निधि का विस्तार किया जाएगा। तो यहाँ पे नंबर इंपॉर्टेंट है, 2 लाख करोड़ का अतिरिक्त अतिरिक्त जो है कॉर्पस निधि विस्तार किया जाएगा एमएसएमई सेक्टर के लिए। महिला सम्मान बचत पत्र की बात की गई है जिसमें 2 लाख राशि जमा करने की सुविधा उपलब्ध होगी। वरिष्ठ नागरिकों के लिए धनराशि जमा करने के लिए जो सीमा है उसको 15 लाख से बढ़ाकर 30 लाख कर दिया गया है। 15 लाख से बढ़ाकर 30 लाख इसे कर दिया गया है। अब कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लीजिए जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मंत्रालयों को कितना आवंटन किया गया है। तो रक्षा से वाला हमेशा पूछा जाता है, तो रक्षा के लिए कितना आवंटन किया गया है इस बार बजट में, तो 5.94 लाख करोड़ रुपए किया गया है। जितने भी हैं यहाँ पर मंत्रालयों के लिए सब लाख करोड़ में है, तो 5.94 लाख करोड़ रक्षा क्षेत्र के लिए, डिफेंस सेक्टर के लिए किया गया है। सड़क परिवहन वाले मंत्रालय के लिए 2.70 लाख करोड़ का यहाँ पर आवंटन किया गया है। और ये इस क्रम में ही याद रखिएगा जो क्रम यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे केवल मेन मेन चीज़ें दी गई हैं। रेल मंत्रालय 2.41 लाख करोड़ का आवंटन किया गया है। उपभोक्ता मामले और खाद्य सार्वजनिक वितरण के लिए ये 2.06 लाख करोड़ का इसके लिए आवंटन किया गया है। स्टार्टिंग वाले तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करेंगे गृह मंत्रालय के लिए 1.96 लाख करोड़ का आवंटन किया गया है। रसायन और उर्वरक मंत्रालय के लिए 1.78 लाख करोड़ का यहाँ पर आवंटन किया गया है। ग्रामीण विकास मंत्रालय के लिए 1.60 लाख करोड़ किया है। ये वीडियो के एग्जाम के लिए, वीडियो के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। नेक्स्ट यहाँ पर कृषि और विकास कल्याण के लिए 1.25 लाख करोड़ का आवंटन किया गया है। संचार मंत्रालय के लिए 1.23 लाख करोड़ का आवंटन किया गया है। ये मंत्रालय वाला हो गया। अब योजना का भी देख लीजिए, कुछ योजनाएं जो अक्सर पूछी जाती है। जल जीवन मिशन के लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए। अभी हमने मंत्रालय वाला देखा था तो लाख करोड़ में था सब, और यहाँ पर सब हजार करोड़, केवल करोड़ लिखा होगा, यहाँ पर लाख की बात नहीं की जाएगी क्योंकि एक ही योजना की बात की जा रही है। जल जीवन मिशन के लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए, फार्मा सेक्टर सेक्टर के लिए बारह सौ पचास करोड़, एकलव्य विद्यालय जो होते हैं, आवासीय विद्यालय, उसके लिए पाँच हज़ार नौ सौ तैंतालीस करोड़। इसके अलावा पीएम आवास योजना के लिए जो आपने पहले भी देखा था, उन्यासी हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़। ईवी जो इलेक्ट्रॉनिक जो व्हीकल होती हैं उनके लिए पाँच हज़ार एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए का आवंटन। पूर्वोत्तर विकास ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चौबीस सौ इक्यानवे करोड़ का यहाँ पर आवंटन किया गया है इस योजना के लिए। आगे बात करेंगे रुपया कहाँ से आता है, कहाँ से जाता, कहाँ जाता है, तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो हमें रुपया प्राप्त होता है वो ऋण और देयता से प्राप्त होता है 34%। उसके बाद सेकंड नंबर पे आता है जीएसटी। पहला और दूसरा बहुत याद रखना है, यहाँ पे कई बार पूछा जाता है। तो पहले नंबर पे जो हमें सबसे ज़्यादा पैसा ऋण और देयता से आता है, सेकंड नंबर पर जीएसटी से आता है। उसके बाद आयकर और निगम कर दोनों, दोनों से 15-15% यहाँ पर मिलता है। इसके अलावा केंद्रीय उत्पाद शुल्क से 7%, कर रहित प्राप्ति हमारी 6% रहती हैं, कर रहित पूंजीगत प्राप्ति हमारी 2% रहती है, सीमा शुल्क हमारा 4% रहता है। अब रुपया जाता कहाँ है, तो हम सबसे ज़्यादा पैसा उधार लेते हैं, इसलिए ब्याज भी सबसे ज़्यादा ही देना पड़ेगा, तो 20% यही चला जाता है। फिर राज्यों का हिस्सा होता है 18%, केंद्र वाली जो योजनाएं होती हैं उसका 17% होता है। यहाँ पे सभी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देख लीजिएगा। केंद्र प्रायोजित योजनाएं जो होती हैं 9% जो राज्यों की तरफ से चलती हैं, लेकिन उसमें कुछ हिस्सा जो है केंद्र का भी होता है। रक्षा की बात करें तो 8%, इसके अलावा सब-, सब्सिडी के लिए 7%, फिर पेंशन के लिए 4%। यहाँ पेंशन वाला और सब्सिडी वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सब्सिडी के लिए 7%, पेंशन के लिए 4%। इसके अलावा राज्यों का हिस्सा कितना है, 18% है। अब कुछ घाटे की बात की जाए, घाटे से क्वेश्चन आता है, डायरेक्टली आता है, 2023-24 में जो अनुमान लगाया गया है उन्हीं में से पूछा जाएगा। तो, अ, राजकोषीय घाटा कितना रहने का अनुपा-, अनुमान है, 5.9%, राजस्व घाटा 2.9%। इसी क्रम में इसको याद रखिए, 5.9, 2.9, उसके बाद 2.3, 1.7। क्या क्या हो गया ये, राजकोषीय घाटा, घाटा जो है 5.9, राजस्व घाटा 2.9, प्राथमिक घाटा हो गया 2.3, प्रभावी राजस्व घाटा कितना हो गया 1.7। इतनी चीज़ें याद रखनी है सिर्फ घाटे में से। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। RO/ARO वीडियो या फिर uppcs की आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना हो और सारे नोट्स लेना हो तो 7355459135 पे व्हाट्सएप करके पूरी डिटेल ले सकते हैं। Thank you so much for watching Breaktime Classes.